हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। आज है एक फरवरी और एक फरवरी से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उन्हें भी हम देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि हाल ही में कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो यह सम्मानित किया है दोस्तों 29 बच्चों को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। तो याद रखना आपको कि 29 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इन विजेताओं में 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश के 15 लड़के और 14 लड़कियां शामिल हैं और इस पुरस्कार में 1 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है। साथ ही दोस्तों भारत सरकार द्वारा यह छह श्रेणियों में असाधारण क्षमताओं और उत्कृष्ट उपलब्धियों वाले बच्चों को दिया जाता है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे कि 29 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं जो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन किए थे उनके रिवीजन की। तो रिवीजन का पहला क्वेश्चन है कि पंजाब केसरी लाला लाजपत राय जी की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो इनकी जयंती मनाई गई है दोस्तों एक सौ सत्तानवी। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों कि हाल ही में पंडित जसराज फाउंडेशन का उद्घाटन किसने किया है? इसका उद्घाटन किया है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि महिला हॉकी एशिया कप 2022 में भारतीय महिला हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो महिला हॉकी टीम ने दोस्तों पदक जीता है ब्रॉन्ज मेडल। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में महिला एकल ग्रैंड स्लैम का जो खिताब है वो किसने जीता है? इस खिताब को जीत लिया दोस्तों एशले बार्टी ने। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो इसे स्थापित किया जा रहा है दोस्तों केरल राज्य में। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि चिरू 2022 नौसेना अभ्यास किन देशों के बीच शुरू हुआ है? तो इसकी जो शुरुआत है दोस्तों वो चीन, रूस और ईरान के बीच हो रही है। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन फोर, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? तो ये बन गए दोस्तों वी अनंत नागेश्वरन। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि चरणजीत सिंह का जनवरी 2022 में निधन हो गया है और इनका जो संबंध है वो किस खेल से है? तो संबंध है दोस्तों हॉकी से। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू।
और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs की। तो आज का पहला क्वेश्चन है आपके लिए कि हाल ही में गूगल ने किस टेलीकॉम कंपनी में एक बिलियन डॉलर निवेश करने की घोषणा की है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि गूगल ने भारतीय टेलीकॉम कंपनी एयरटेल में एक बिलियन डॉलर निवेश करने की घोषणा की है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि भारतीय एयरटेल और गूगल ने long term multi year agreement समझौते की घोषणा की है। गूगल का जो कहना है कि एयरटेल यह निवेश भारत के डिजिटल इकोसिस्टम के विकास में तेजी लाने के लिए कर रहा है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू एयरटेल। और अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर खोला गया है? तो इसे खोला गया दोस्तों गुरुग्राम हरियाणा में। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। तो national highway for electric vehicle ने हरियाणा के गुड़गांव में भारत के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक वाहन मतलब इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया है। इससे पहले दोस्तों यह देश का सबसे बड़ा electric vehicle charging station Navi Mumbai Delhi में स्थापित किया गया था। ई वाहन चार्जिंग स्टेशन का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है दोस्तों? तो विद्युत वाहनों को बढ़ावा देना ताकि पेट्रोल एवं डीजल से तेज चलने वाले वाहनों द्वारा लगातार फैल रहे प्रदूषण को कम किया जा सके। तो आपको याद रखना है यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू गुरुग्राम। मतलब भारत का जो सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है वो दोस्तों आप कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो गुरुग्राम हरियाणा में। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का जो खिताब है वो किसने जीता है? इस खिताब को जीत लिया दोस्तों राफेल नडाल ने। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है राफेल नडाल, जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब अपने नाम कर लिया है। तो स्पेन के राफेल नडाल ने दोस्तों ऑस्ट्रेलियन ओपन के फाइनल मुकाबले में रूस के डेनियल मेदवेदेव को हराकर यह खिताब अपने नाम कर लिया है। राफेल नडाल ने यह अपने करियर का 21वां ग्रैंड स्लैम अपने नाम किया है। दोस्तों साथ ही यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि 145 साल के इतिहास में सबसे ज़्यादा मेंस सिंगल खिताब जीतने वाले पुरुष खिलाड़ी बने हैं। और यहीं पे हम दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो ये राफेल नडाल हैं इनके द्वारा जीते गए अब तक के जो ग्रैंड स्लैम है वो कौन-कौन से? तो फ्रेंच ओपन इन्होंने दोस्तों तेरह बार जीता है और विंबलडन की बात करें तो इन्होंने दो बार जीता है और यूएस ओपन को दोस्तों अभी तक चार बार जीत चुके हैं और ऑस्ट्रेलिया ओपन की बात करें तो यह दो बार यह खिताब अपने नाम कर चुके हैं। तो याद रखना यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू राफेल नडाल। और अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि 30 जनवरी 2022 को महात्मा गांधी जी की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि 30 जनवरी को महात्मा गांधी जी की चौहत्तरवीं पुण्यतिथि मनाई गई है? यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। तो 30 जनवरी 2022 को महात्मा गांधी जी की चौहत्तरवीं पुण्यतिथि मनाई गई है। भारतवासी 30 जनवरी को दोस्तों शहीद दिवस के तौर पर भी मनाते हैं। राष्ट्रपति महात्मा गांधी जी का जो जन्म है वो गुजरात के पोरबंदर में 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था और 30 जनवरी 1948 को दोस्तों 78 वर्ष की आयु में नाथूराम गोडसे द्वारा इनकी हत्या कर दी गई थी। तो याद रखना है आपको कि 30 जनवरी को प्रतिवर्ष शहीद दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि भी इसी दिन मनाई जाती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन थर्ड, चौहत्तरवीं पुण्यतिथि मनाई गई है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि हाल ही में देश में पहली बार किस राज्य ने राज्य स्तरीय पक्षी एटलस तैयार किया है? तो इसे तैयार किया दोस्तों केरल राज्य ने। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो केरला बर्ड एटलस भारत में अपनी तरह का पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस है। इस एटलस में दोस्तों तीन सौ इकसठ प्रजातियों के तीन लाख रिकॉर्ड बनाए गए हैं, जिनमें चौरानवे बहुत दुर्लभ प्रजातियां और 103 दुर्लभ प्रजातियां और 110 सामान्य प्रजातियां और 44 बहुत सामान्य प्रजातियां और 10 सबसे प्रचुर प्रजातियां शामिल है। तो दोस्तों आपको याद रखना है यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड केरल। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि देश का पहली बार केरल राज्य में राज्य स्तरीय पक्षी एटलस तैयार किया गया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? Option third. और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि डिजिटल संसद नामक नए ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो इस ऐप को लॉन्च किया है लोकसभा सचिवालय ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन फोर। तो लोकसभा सचिवालय ने 27 जनवरी 2022 को इस ऐप को लॉन्च किया है। और इस ऐप का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है दोस्तों? ऐप की मदद से संसद की कार्यवाही मोबाइल पर आसानी से लाइव दिखाई जा सकेगी। तो इसीलिए दोस्तों आपको याद रखना है कि डिजिटल संसद नामक नए ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो लोकसभा सचिवालय ने। करेक्ट आंसर क्या हो गया यहाँ पे? ऑप्शन फोर। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति प्रणाली ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में स्थित है? तो यह स्थित है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्रेट बैरियर रीफ है यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति प्रणाली है। ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने, ने हाल ही में दोस्तों ग्रेट बैरियर रीफ की सुरक्षा के लिए एक बिलियन ऑस्ट्रेलियाई डॉलर की घोषणा की है। और साथ ही दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग में यह रीफ खतरे में है और जीवाश्म ईंधन का समर्थन करने के लिए सरकार की अक्सर आलोचना की जाती है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे कि विश्व का सबसे बड़ा जो प्रवाल भित्ति प्रणाली है यह दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में। और इसका नाम क्या है? तो ग्रेट बैरियर रीफ, ये आपको नाम याद रखना है। और अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर।
और आज का लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि महिला हॉकी एशिया कप 2022 का जो खिताब है वो किसने जीता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह खिताब जीत लिया है जापान ने। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। तो महिला हॉकी एशिया कप में भारतीय टीम को जापान के खिलाफ दोस्तों दो जीरो से हार का सामना करना पड़ा है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो महिला हॉकी एशिया कप हुआ था इसमें जो टॉप थ्री टीम रही थी वो कौन कौन सी है? तो पहले स्थान पर है जापान, दूसरे पर है दक्षिण कोरिया और तीसरे पर है दोस्तों भारत। जापान ने स्वर्ण पदक जीता है, दक्षिण कोरिया ने रजत पदक जीता है और भारत ने कांस्य पदक जीता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो मुकाबला है यह ओमान के मस्कट में सुल्तान काबूस से स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में खेला गया था। और यह कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? तो दसवां। और आयोजन स्थल कहाँ पे है दोस्तों? तो मस्कट ओमान में। तो ये सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है इस क्वेश्चन से जो आपको याद रखना है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन टू जापान। और अब दोस्तों बात करते हैं डेली जी के तड़का डोज थर्टीन की। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है इस डोज में आपके लिए कि कबीर के गुरु कौन थे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कबीर के जो गुरु थे उनका नाम था रामानंद। करेक्ट आंसर है यहाँ पे रामानंद। अगला क्वेश्चन है कि एक हॉर्स पावर में कितने वॉट होते हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक हॉर्स पावर में जो वॉट की संख्या है वो 746 वॉट होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अटाला मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है दोस्तों जौनपुर उत्तर प्रदेश में। तो आपको याद रखना है कि अटाला मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो जौनपुर उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहा जाता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो पर्ल ऑफ साइबेरिया है यह कहा जाता है बैकाल झील को। याद रखना है आपको कि पर्ल ऑफ साइबेरिया किसे कहा जाता है? तो यह बैकाल झील को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार के आपातकाल है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारतीय संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल काल है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो नेशनल इमरजेंसी है इसका आर्टिकल कौन सा है? तो आर्टिकल याद रखना है तीन सौ बावन आर्टिकल में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो दोस्तों ये जो राष्ट्रपति शासन है यह किस आर्टिकल के तहत किया जाता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन मतलब आर्टिकल 356 के तहत राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। अगला पॉइंट है कि संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर राष्ट्रपति देश में वित्तीय आपात की घोषणा करता है? तो यह आर्टिकल है दोस्तों 360। आर्टिकल 360 के तहत राष्ट्रपति देश में वित्तीय आपात की घोषणा करता है। और डेली जी के तड़का का आज का लास्ट डोज है आपके लिए कि हेपेटाइटिस किसके कारण होता है? तो दोस्तों ये होता है वायरस के कारण। तो याद रखना ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे आज के इस डेली जी के तड़का डोज में। और अब हम दोस्तों बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का जो क्वेश्चन है आपके लिए कि हाल ही में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? इसका सही जवाब आपको दोस्तों कमेंट सेक्शन में देना है। तो आज का जो लेक्चर है वो यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.